हाय फ्रेंड्स, हम लोग देखते हैं कि अगर जो है कोई भी गिवन नंबर दिया हो, ठीक है, तो वह गिवन नंबर जो है, वह गिवन संख्या जो है वह 11 से डिविजिबल होगा या न होगा, उसको हम कैसे चेक करेंगे कि हमारा जो गिवन नंबर है वह 11 से डिविजिबल है या नहीं है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हमारे पास एक नंबर होगा, कोई भी एक गिवन नंबर होगा, उसमें जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट होंगे, उस नंबर के जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट होंगे उस सारे ऑड प्लेस डिजिट को सम कर दोगे। उसके बाद जो है जो जो इवन प्लेस पे जो डिजिट होंगे वो सारे इवन प्लेस पे जो डिजिट को सम कर दोगे, ठीक है। उसके बाद आप क्या करोगे, जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट का आपने सम किया है और इवन प्लेस इवन प्लेस पे जो डिजिट है उसका सम किया है, अब जो भी सम है दोनों सम का आप डिफरेंस लोगे, ठीक है। अगर आपका डिफरेंस जो है ज़ीरो, देखो अगर आपका डिफरेंस जो है ज़ीरो आता है या सेवन के मल्टीपल कहो, सॉरी, या इलेवन के डिविजुअल आता है, इलेवन का डिविजिबल आता है या इलेवन के टेबल में आता है, इलेवन के मल्टीपल आता है, तो आप कह सकते हो कि आपका गिवन नंबर जो है वह क्या चीज़ है, इलेवन से डिविजिबल है। अदरवाइज वह नंबर जो है वह इलेवन से डिविजिबल नहीं है, ठीक है। तो हम फॉर एग्जांपल एक कोई नंबर लेते हैं, अब चेक करते हैं कि हमारा जो वह नंबर जो है इलेवन से डिविजिबल है या नहीं है, ठीक है। तो देखो सपोज हम नंबर लेते हैं, हमारा है eight six three four seven eight, ठीक है, ठीक है। तो अब देखते हैं कि हमारा जो ये गिवन नंबर है ये इलेवन से डिविजिबल है या नहीं है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थोड़ा सा बड़ा लिख देते हैं, ठीक है। देखो एट हो गया, सिक्स हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, सेवन हो गया, एट हो गया। तो सबसे पहले आपको क्या करनी है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो भी ऑड प्लेस पे और इवन प्लेस पे नंबर है उसको अलग अलग कर देना है। इवन सॉरी नंबर नहीं, जो डिजिट है इस नंबर के जो ऑड प्लेस पे और इवन प्लेस पे जो डिजिट है उस सारे डिजिट को ऑड प्लेस वाले डिजिट को और इवन प्लेस वाले डिजिट का सम करनी है। देखो सबसे पहले क्या करोगे, देखो ये मान लेते हैं कुछ पल के लिए, देखो ये वन, यहाँ पर एट जो है कौन सा है, वन आ गया, ये हमारा टू, देखो यहाँ पर ये वन टू थ्री फोर फाइव और यह हमारा सिक्स हो गया, ठीक है, ये सिक्स हो गया। तो देखो वन क्या है, वन आपका ऑड है, ऑड नंबर है, इसका मतलब एट जो है ऑड प्लेस पे है। तो इसका मतलब ओ फॉर, हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं आपका ओ फॉर ऑड प्लेस, ठीक है, O for odd place digit, odd place digit and even, E for even इवन प्लेस डिजिट, ठीक है, ऑड प्लेस डिजिट और इवन प्लेस डिजिट। देखो ये टू जो आपका इवन है, इसका मतलब यह इवन प्लेस डिजिट है, और ये आपका जो है, जो ये थ्री जो है ऑड है, इसका मतलब यह ऑड प्लेस है। फोर क्या है, इवन प्लेस है, इसका मतलब यह इवन प्लेस है, ठीक है। फाइव क्या है, यह इस पे मत जाना, ये वाला जो प्लेस पे, ये आपको समझाने के लिए मैं ये सारे नंबरिंग किया है, ठीक है। और ये सिक्स जो होता है कौन प्लेस पे, फाइव, इसका मतलब ये ऑड प्लेस पे है, यह ऑड प्लेस पे है। और एट जो होता है कौन प्लेस पे है, सिक्स, इसका मतलब इवन प्लेस पे है। देखो सबसे पहले आप ऐसे कर लेना कि एट जो होता है, या मान लो वन हो गया तो ये वर्ड आपका वन है, आपका क्या है, ऑड नंबर है, मतलब ऑड प्लेस पे है। उसके बाद इवन आएगा, उसके बाद ऑड आएगा, उसके बाद इवन आएगा, उसके बाद ऑड आएगा, उसके बाद इवन आएगा, उसके बाद कोई नंबर होगा तो ऑड आएगा, मतलब एक एक करके अल्टरनेट आएगा, ऑड इवन जो है आपका अल्टरनेट कर करके आएगा, ठीक है। तो देखो अब आपको क्या करना है, जो ऑड प्लेस पे जो भी डिजिट है उसका सम कर लेनी है, ठीक है। तो, तो sum of digit at odd place, देखो तो sum, sum of its digit, sum of it digits, digits at odd place, ठीक है। ऑड प्लेस पे जो डिजिट है, ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसका सम कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो तो ऑड प्लेस पे क्या है, ये सिक्स है, इसका मतलब सिक्स। उसके बाद यह, ये भी ऑड है, ओ फॉर ऑड आपको पहले लिखवा दिया, ई फॉर इवन, ठीक है। तो आपका फोर भी आपका ऑड प्लेस पे है और आपका एट भी क्या है, आपका एट भी जो है ऑड प्लेस पे है। तो देखो तो सिक्स प्लस फोर कितना हुआ, टेन, टेन प्लस एट कितना हुआ, ये आपका एटीन हो गया। Six plus ten plus eight, eighteen आ गया। अब देखो अब जो भी इवन प्लेस पे जो नंबर डिजिट है उसका सम करते हैं, ठीक है। तो sum of its digit, sum of its digit at even place, even place, ठीक है। तो सबसे पहले देखो अब देख लेते हैं कि हमारा जो नंबर का जो डिजिट है वह कौन कौन से डिजिट जो है इवन प्लेस पे है। देखो ई फॉर इवन, इसका मतलब सेवन जो है, उसका बाद आपका कौन है, थ्री है, ये भी इवन प्लेस पे है। उसके बाद एट भी आपका इवन प्लेस पे है, ठीक है। तो देखो सेवन प्लस थ्री कितना हुआ, ten, ten plus eight, eighteen हो गया। अब हमें क्या करनी है कि देखो आपका पहले मैं बताया है कि सबसे पहले ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसका सम कर लो, उसके बाद इवन प्लेस पे जो डिजिट है उसका सम कर लो, उसके बाद जो है जो इवन प्लेस पे जो डिजिट का सम है वो डिजिट है उसका सम को आप जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम में से क्या करेंगे, आप सब्ट्रैक्ट करेंगे। किसको, जो इवन प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम को ऑड प्लेस वाले डिजिट के सम में से सब्ट्रैक्ट करोगे, ठीक है। तो देखो अब आपको क्या करना है, डिफरेंस लेना है। तो डिफरेंस डिफरेंस ऑफ द एबव, ठीक है, ये जो भी है इसका, इसका जो भी ऊपर है, ये ऊपर दोनों का है, इसका डिफरेंस लेना है, ठीक है, एबव सम। तो देखो, तो सबसे पहले क्या है, sum, sum of its digit, sum of digit at odd place. देखो 11 जो है आपका क्या है, ऑड है, इसका मतलब है सबसे पहले हम ऑड वाले सम में से इवन वाले, इवन वाले जो ऑड, जो इवन वाले जो सम है उसको सब्ट्रैक्ट करें, किसमें से, ऑड वाले सम में से, ठीक है। तो देखो sum of its digit at odd place, ठीक है, जो ऑड प्लेस पे, जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम को, उसके सम है और उसके सम में से हम कौन सा सब्ट्रैक्ट करेंगे, जो नंबर के जो डिजिट है, जो इवन प्लेस पे डिजिट है उसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो इवन प्लेस पे कौन सा डिजिट है आपका, तो देखो sum of its digit, sum of its digit at even place, ठीक है। तो देखो, तो जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसका सम कितना आया था आपका, 18 आया था, ठीक है। उसके बाद माइनस ऑफ, उसके बाद जो इवन प्लेस पे जो डिजिट थे उसका सम कितना आया था, 18 आया था, ठीक है। तो देखो 18 में से 18 गया, आपका कितना आया, 0 आया। मैं आपको पहले ही बोले थे कि अगर जो है जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम में से अगर जो इवन प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम को सब्ट्रैक्ट करेंगे और आ-, आपका जो होता है डिफरेंस जो है, मीन्स आपका रिजल्ट जो है 0 आता है या 7 के डिविजिबल आता है, तो कहेंगे कि हमारा जो गिवन नंबर है वह क्या चीज़ 11 से डिविजिबल है, ठीक है। तो हमारा 0 आ गया, इसका मतलब जो है हमारा जो गिवन नंबर है वह क्या है, 11 से डिविजिबल है। तो देख लेते हैं, उसको डिवाइड करके देखते हैं कि हमारा जो गिवन नंबर है वह 7 से डिविजिबल है, सॉरी 11 से डिविजिबल है या नहीं है, ठीक है। तो देखो आपका नंबर कौन सा यही नो है, 8 6 3 4 7 8, ठीक है। अब देख लेते हैं हमारा जो नंबर है 11 से डिविजिबल है या नहीं है, ठीक है। तो देखो इलेवन, इलेवन सेवन जा कितना होगा, 77, ठीक है। उसके बाद जो होता है 16 में से आपका 7 गया तो आपका कितना होगा, 9 होगा और आपका यह कैंसिल हो गया, उस पर आप 3 आया। उसके बाद इलेवन एट जा एटी एट, ठीक है, 88 आया तो आपका कितना आया, तो आपका 5 आया, ठीक है। फाइव थर्टीन में से 8 गया 5 या कैंसिल हो गया, उस पर से आपका 4 आया, ऊपर से 54, तो इलेवन फोर जा फोर्टी फोर आया, ठीक है। तो forty four, fifty, fifty four में से 44 गया, कितना हुआ, 54 में से 44 गया आपका 10 आया, ठीक है। और उस पर से कितना आया आपका 7 आया, ठीक है।
तो इलेवन नाइन जा इलेवन जा नाइन जा नाइन्टी नाइन, ठीक है। तो वन हंड्रेड सेवन में से नाइन्टी नाइन गया, इसका एट आ गया, उसके बाद आपका एट ऊपर से एटी एट, तो इलेवन एट जा एटी एट हो गया, मीन्स ये आपका कैंसिल हो गया। मीन्स जो है जो हमारा कौन सा नंबर है eight six three four seven eight, ये जो नंबर है वह हमारा जो नंबर जो है ये क्या चीज़ से डिविजिबल है, इलेवन से डिविजिबल है। कितने बार में, seven eight four nine eight बार में ये नंबर जो है इलेवन से डिविजिबल है, ठीक है। एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है, आपका आपका डाउट जो है वह क्लियर हो जाएगा। तो सपोज हम एक नंबर लेते हैं एक और, तो देखो मान लो एक और नंबर लेते हैं आपका, कौन सा नंबर लूं, तो देखो आपका four eight three two seven one eight, ठीक है। तो सेम प्रोसीजर जो हमने जो फर्स्ट वाले एग्जाम्पल में लिया था वही प्रोसीजर आपको इस वाले एग्जाम्पल में लेनी है, ठीक है। सबसे पहले इस नंबर को बड़ा बड़ा कर दो, ठीक है। देखो four eight three two seven one eight, आप यहाँ से स्टार्ट करो, ठीक है। देखो यह आपका वन प्लेस पे, ये आपका यूनिट प्लेस पे, इसका मतलब यहाँ पर वन होगा, ये आपका ऑड प्लेस होगा। उसके बाद अल्टरनेट कर देना, ये आपका क्या होगा, इवन प्लेस होगा, ये आपका क्या होगा, ऑड प्लेस होगा, ये आपका क्या होगा, इवन प्लेस होगा। अल्टरनेट करके यहाँ शुरू करना ऑड से और इधर ऑड इवन ऑड इवन करके चलते जाना, ठीक है। या फिर आपका ऑड, ये आपका क्या होगा, इवन, ये आपका ऑड हो गया, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं है। अब आपको क्या करनी है कि जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट है इस नंबर का, जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उस सारे डिजिट के सम कर देनी है। अब देखना है कि ऑड प्लेस पे कौन कौन डिजिट है। ऑड प्लेस पे आपका डिजिट है फोर है, फोर है, उसके बाद थ्री है, उसके बाद जो है सेवन है, उसके बाद जो एट है, ठीक है। तो देखो अब क्या करना है, जो भी ऑड प्लेस इस नंबर का जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसका सम करना है, ठीक है। तो sum, sum of, sum of its digit, sum of its digits at odd place, ठीक है, ऑड प्लेस, ठीक है। तो देखो जो भी इस नंबर के ऑड प्लेस पे जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसका सम करना है। इसका मतलब ये सारे डिजिट को आपको सम करना है। देखो four plus three plus seven plus eight, ठीक है। तो देखो तो four plus three seven, seven plus seven कितना हुआ, सेवन प्लस सेवन फोर्टीन, और फोर्टीन प्लस एट अब कितना हुआ, ट्वेंटी टू आ गया, ठीक है। तो देखो अब देखना है आपको क्या करना है, अब जो इवन प्लेस पे जो डिजिट है उसका सम करनी है, ठीक है। तो देखो इवन प्लेस पे कौन सा, इवन प्लेस पे कौन सा डिजिट है, तो देखो आपका इवन प्लेस पर एट है, एट है, उसके बाद क्या है? टू है, उसके बाद जो है वन है, ओके। तो देखो अब क्या करना है, इस सारे जो ऑड इवन प्लेस पे जो डिजिट है इसको सम करना है। तो sum of its digit, sum of its digit at even place, ठीक है, जो आपके नंबर के और इवन प्लेस पे जो डिजिट है उसका सम करनी है, ठीक है। तो देखो eight plus two plus one, eight plus two plus one कितना हो गया, इलेवन आ गया। अब आपको क्या करना है कि जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम को, उसके सम में से क्या करो, जो भी आपका देखो जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम में से आपको जो इवन प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम को सब्ट्रैक्ट करनी है, ठीक है। मतलब डिफरेंस किसका लेना है, जो ऑड प्लेस का सम है और इवन प्लेस के सम का आपको डिफरेंस लेना है। तो आपका अगर आपका डिफरेंस जो है जीरो आता है या इलेवन का डिविजिबल आता है तो कहोगे कि आपका जो गिवन नंबर है वह इलेवन से डिविजिबल है, अदरवाइज वह नंबर डिविजिबल नहीं है, ठीक है। तो देखो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले जो है जो आपका sum of digit at odd, जो ऑड प्लेस पे है उसको लेना है, तो यह ट्वेंटी टू। उसके बाद से जो उसके बाद से जो इवन प्लेस पे है उसको क्या करना है, देखो जो आपके ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम में से आपका जो है जो इवन प्लेस पे जो डिजिट का जो सम है उसको सब्ट्रैक्ट करना है। तो ट्वेंटी टू में से इलेवन गया, कितना हुआ आपका इलेवन आया, ठीक है। तो देखो मैंने आपको पहले ही बताया हूँ कि अगर जो है जो अगर ऑड प्लेस के सम, सम में से इवन प्लेस, इवन प्लेस के जो इवन प्लेस पे जो डिजिट है अगर उसका सम जो है, अगर उसके सम को हम ऑड प्लेस वाले डिजिट से सब्ट्रैक्ट करते हैं और हमारा जो डिफरेंस जो है ज़ीरो या इलेवन के डिविजिबल आता है तो हम कहेंगे कि हमारा गिवन नंबर जो है वह इलेवन से डिविजिबल है। तो देखो हमारा इलेवन आ गया, इसका मतलब जो है कि हमारा जो गिवन नंबर है वह क्या चीज़ इलेवन से डिविजिबल होगा, ठीक है। तो इसे भी चेक कर लेते हैं कि हमारा गिवन नंबर जो है इलेवन से डिविजिबल है या नहीं है, क्योंकि आपको तो आप पहले ही मालूम चल गया कि अब नंबर जो आपका जो गिवन नंबर है वह इलेवन से डिविजिबल होगा, क्योंकि इलेवन जो है आपका इलेवन का डिविजिबल है, क्योंकि वन बार में इलेवन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो देखो अब आपको चेक करके मैं इसको दिखा देता हूँ। आपका नंबर क्या है, four eight three two seven one eight, ठीक है। तो जब आप इसे इलेवन से डिवाइड करोगे तो देखो 11 से डिवाइड करोगे तो 11 फोर ज़ा फोर्टी फोर, शॉर्ट कट कर दूंगा उससे भी हो जाएगा, इस तरह लॉन्ग कट से भी होगा। इलेवन फोर ज़ा कितना होगा फोर्टी फोर, तो एट में से फोर गया फोर और फोर फोर कैंसिल, ऊपर आपका थ्री आया, तो फिर आपको इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, ठीक है। तो फोर्टी थ्री में थर्टी थ्री गया कितना हुआ टेन, ऊपर से आपका टू आया, तो इलेवन, इलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन आया, तो वन हंड्रेड टू में से नाइन्टी नाइन गया कितना हुआ आपका थ्री हुआ, फिर उस पर से कितना है सेवन आया, मीन्स थर्टी सेवन, फिर थ्री इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री हो गया, ठीक है। इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, सेवन में से थ्री गया फोर कैंसिल, उसके बाद वन आया, फिर इलेवन थ्री जा आपका थर्टी थ्री, तो थर्टी थ्री में से, फोर्टी वन में से थर्टी थ्री गया कितना हुआ आपका एट हुआ, ऊपर से आया आपका एट आया, तो इलेवन एट जा एटी एट, इलेवन एट जा एटी एट। इसका मतलब देखो कि आपका गिवन नंबर जो है वह इलेवन से कंप्लीटली डिविजिबल है, means the four eight three two seven one eight जो है ये क्या है, ये जो है इलेवन से कंप्लीटली डिविजिबल है, कितना बार में four three nine three three eight बार में ये नंबर जो है इलेवन से डिविजिबल है, ठीक है। अब एक और नंबर लेते हैं और उसे चेक करते हैं कि वह नंबर डिविजिबल होगा या नहीं होगा, ठीक है। सपोज हम लेते हैं आपका five four three six seven zero eight, ठीक है। सेम प्रोसीजर आपको इसमें भी अप्लाई करनी है, ठीक है। देखो सबसे पहले आप क्या करोगे, आप यहाँ से स्टार्ट करो यूनिट प्लेस से और आपको लेफ्ट की तरफ जानी है, ठीक है। तो देखो इसे लोगे आप वंस, सॉरी ऑड प्लेस, क्यों? क्योंकि आप नंबरिंग करोगे तो one two three four five six seven, तो वन जो होता है आपका ऑड होता है, टू जो होता है आपका इवन होता है, थ्री जो होता है आपका ऑड होता है, फोर जो होता है इवन होता है, फाइव जो होता है ऑड होता है, सिक्स जो होता है इवन होता है, सेवन जो होता है ऑड होता है, इस तरह होता है ना। इससे अच्छा हम क्या करेंगे, यहाँ से ऑड से शुरू करेंगे, उसके बाद एक एक अल्टरनेट करके ऑड हो गया तो आपका इवन आएगा, फिर उसके बाद ऑड आएगा, उसके बाद फिर आपका इवन आएगा, उसके बाद फिर आपका ऑड आएगा, फिर उसके बाद इवन आएगा, फिर उसके बाद ऑड आएगा। या तो आप ऐसे भी नंबरिंग कर सकते हो या one two three four five six seven करके, और उसके बाद आपको चेक करना है कि आपका जो है कौन कौन से जो नंबर है, वन जो आपका ऑड नंबर है, थ्री आपका ऑड नंबर है, फाइव आपका ऑड नंबर है, ठीक है, और जो टू है, फोर है, सिक्स है, एट है, ये सारे आपका क्या है इवन नंबर। ऐसे भी कर सकते हो, या आप यहाँ से स्टार्ट करो फर्स्ट ऑड से, उसके बाद इधर जाते रहो ऑड अल्टरनेट करके, odd even odd even odd even odd, ठीक है। तो one two three four five six seven, ठीक है। अब देखो अब आपको क्या करनी है, जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट होगा उसको सम करोगे, ठीक है। तो sum Sum of its digit, sum of a digit at odd place, odd place. तो ऑड प्लेस पे कौन कौन सा है आपका, देखो ऑड प्लेस पे आपका फाइव है, उसके बाद से थ्री है, उसके बाद से फिर सेवन है, उसके बाद से एट है, ठीक है। तो देखो five plus three eight, eight plus seven कितना हुआ आपका फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस एट कितना हुआ आपका ट्वेंटी थ्री आ गया, ठीक है। फिफ्टीन प्लस एट आपका ट्वेंटी थ्री। उसके बाद जो इवन प्लेस पे जो डिजिट है उसका सम करो, ठीक है। तो sum of its digit, sum of its digit at even place, even place, जो इवन प्लेस पे इस नंबर का जो डिजिट जो है इवन प्लेस पे है उस डिजिट का सम करो, ठीक है। तो इवन प्लेस पे कौन है आपका, फोर है, सिक्स है। देखो O for odd, E for even, ठीक है, आप समझ गए, पहले ही आपको बताया कि O for odd and E for even. तो आपका देखो ऑड प्लेस पे कौन सा है आपका, सॉरी अब इवन प्लेस पे फोर है, तो four plus six plus four plus six plus zero, ठीक है। देखो four plus six ten plus zero कितना होगा आपका, टेन होगा। अब आपको क्या करनी है कि जो ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम में से जो इवन प्लेस पे जो डिजिट है उसको, उसके सम को क्या करनी है, सब्ट्रैक्ट करना है। मतलब जो है ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसका सम और इवन प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम का आपको डिफरेंस लेना है, ठीक है। तो देखो ऑड प्लेस पे क्या है आपका ट्वेंटी थ्री, मीन्स ट्वेंटी थ्री में से और जो इवन प्लेस पे जो डिजिट है उसके सम को आपका सब्ट्रैक्ट करनी है, तो टेन आया, देन टेन, तो ट्वेंटी थ्री में से टेन गया कितना हुआ, थर्टीन आ गया। अब बताओ क्या थर्टीन जो है सेवन से डिविजिबल है, सेवन से डिविजिबल है? नहीं है। जब अगर आपका थर्टीन जो होता है सेवन, सॉरी सेवन से इलेवन से डिविजिबल नहीं है, डिविजिबल नहीं है, तो हमारा जो गिवन नंबर जो होगा ये आपका five four three six seven zero eight जो है यह इलेवन से डिविजिबल नहीं होगा। आप इसे करके चेक कर लीजिएगा, ये नंबर जो है आपका डिविजिबल नहीं होगा, ठीक है। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छे लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.